नमस्कार दोस्तों, B K Education में आपका स्वागत है। Good evening to all of you. चलिए तो क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो सभी लोग आ जाएंगे भाई लाइव, ठीक है। चलिए तो क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। आज सोम आपका देखेंगे Bending Stress in Beam, ठीक। तो ये आपका चैप्टर नंबर जो है फाइव है, according to B T U P syllabus, new syllabus के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो कोई बुक पर नहीं ध्यान देगा, इसलिए कि क्योंकि बुक में चैप्टर कुछ और डला हुआ है, तो आपको हम बी डी यू पी के अकॉर्डिंग सिलेबस बताएंगे। क्लियर है कि बी टी यू पी में सिलेबस क्या है और हमको पढ़ना क्या है, ठीक। तो हम लोग यहाँ पर अब देखेंगे आगे चैप्टर नंबर, तो डाल लीजिए चैप्टर नंबर अपना, चैप्टर नंबर फाइव, क्लियर। तो हम लोग हम लोग यहाँ पर चैप्टर नंबर फाइव देखेंगे, ठीक। चैप्टर नंबर फाइव हमारा क्या है, bending in stress, bending in stress या Bending Stress in Beam, ठीक। Bending Stress in Beam भी कह सकते हैं इसको, या अगर टोटल कहना होगा तो स्ट्रेस इन बेंडिंग, क्लियर। तो यहाँ पे हम लोग बीम के लिए देखेंगे Bending Stress in Beam, आपका चैप्टर नंबर फाइव है, according to B T U P syllabus के अकॉर्डिंग, क्लियर। इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं धरन में नमन प्रतिबल, धरन में नमन प्रतिबल, क्लियर। तो सभी लोग ध्यान से देखेंगे और समझेंगे कि कैसे ये नमन हो रहा है, कैसे बेंड हो रहा है, और बेंड होने के कारण, ठीक है, बेंड होने के कारण जो है क्या इसमें आपका जो है स्ट्रेस उत्पन्न कैसे होगा, क्लियर। तो ये सारी चीज़ें हम लोग एक एक करके यहाँ पे टर्म को समझेंगे, फिर हम लोग इसके बाद फार्मूला इसका डिराइव करेंगे, क्योंकि इसका डेरिवेशन आपके चैप जो है सिलेबस में है, ठीक। तो इन सबको हम लोग देखेंगे, क्लियर। चलिए तो फिर अब हम देखते हैं आगे। तो देखिए, जो लोग आप पिछला चैप्टर चौथा जितने लोग पढ़ चुके हैं उनको मैं बता दूं, अगर आपको सभी चैप्टर देखने हैं तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं जितना हो चुका है। और चौथा चैप्टर जो लोग पढ़े हैं ना पीछे, उसका न्यूमेरिकल वगैरह नहीं पूछता, तो परेशान ना हो उसके न्यूमेरिकल के पीछे, ठीक है। उसका जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे अप्लाई होगा, इसीलिए वो चैप्टर है आपका, ठीक है। बेसिकली वो चैप्टर इसीलिए है कि उसका जो कॉन्सेप्ट है मोमेंट ऑफ इनर्शिया का, वो सब इसमें है और इसमें फाइंड आउट करना पड़ेगा बेंडिंग स्ट्रेस में, ठीक। तो देखेंगे अभी हम जब डिराइव करेंगे तो बताएंगे कैसे उसका यूज इसमें हो रहा है मोमेंट ऑफ इनर्शिया का, क्लियर है। चलिए तो आगे देखते हैं हम लोग। अब बेंडिंग जो आपका होगा जो बीम में, उसके कारण क्या कैसे स्ट्रेस इसमें डेवलप होगा। तो देखिए, मान लेते हैं कि हमारा सपोज that सपोज that हमारा जो है बीम, ये है एक कोई बीम, ठीक है। ध्यान से देखिए, कोई एक हमारा ये बीम है, क्लियर। अब इस बीम पे क्या है कि हमारा मान लीजिए डब्लू लोड लग रहा है, इसके सेंटर पे पॉइंट लोड लग रहा है, और ये बीम जो है ये एक सिंपली सपोर्टेड पे है, ठीक है, सिंपली सपोर्टेड बीम है। मतलब आपका अगर कोई सिंपल लोड, सिंपल इस पर जो है आपका रिएक्शन लग रहा हो दोनों तरफ से, ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं सिंपली सपोर्टेड बीम। क्लियर। चलिए अब आ, केवल मतलब क्या है कि कोई भी चाहे दीवार हो या फिर हम कह सकते हैं पिलर हो, किसी पर भी रखा हो, इस पर कोई आबद्ध या कुछ ऐसा ना हो सिस्टम, ठीक है। तो हमारा सिंपली सपोर्टेड ये मैंने बता दिया था बहुत पहले ही आप सभी को। क्लियर है। चलिए तो अब ये हम देखते हैं कि इस पर जो हमारा अगर इस लोड जो लग रहा है, इस लोड के कारण कुछ इसमें बेंडिंग होगा। देखिए ये सेंटर लोड लग रहा है, इसके कारण कुछ तो बेंडिंग इसमें होगा, तो जाहिर सी बात है इसमें बेंडिंग होगा ही होगा। क्लियर। तो देखिए हमारा जो बेंडिंग होगा वो बेंडिंग हमारा जो है यहाँ पर इस पॉइंट पर ऐसे ऐसे ये बेंडिंग बेंड हो जाएगा। क्लियर है। इधर तो ऐसे हमारा जो है बीम ये क्या करेगा, बेंड करेगा, ठीक। तो ये जो बीम बेंड करेगा कुछ इस तरह से इस पर बेंड करेगा, और ये बेंड किसके वजह से हो रहा है, ये जो इस पर लोड लग रहा है, ठीक है, ये जो इस पर फोर्स लग रहा है या लोड लग रहा है, कुछ भी कह सकते हो आप। क्लियर है। और ये हमारा क्या था, ये बीम था, ए बी मान लेते हैं बीम था। क्लियर है। तो इसी के माध्यम से हम लोग समझेंगे कि इसमें बेंडिंग कैसे होगा, ठीक। तो ये हमारा क्या है, लेंथ, इसका स्पान जो है यल है, कैपिटल यल है स्पान इसका। क्लियर। और ये हमारा जो है बीम है, ठीक, ये बीम है। क्लियर। अब देखिए ये जो हमारा बीम है जब लोड लगता है तो क्या करेगा, ये बेंड होगा, और बेंड कैसे होगा कि इस पर लोड लगेगा तो ये नीचे की ओर झुकेगा, ठीक है। जब लोड लगता है किसी बॉडी पे, आपको पता है कि स्ट्रेस क्या होता है, जब किसी बॉडी पर लोड लगता है तो इसके अंदर से कोई ना कोई प्रतिरोध उत्पन्न होगा, ठीक है। जैसे ये लोड लगने की वजह से इसकी आंतरिक प्रतिरोध उत्पन्न होगा, उसी को हम लोग स्ट्रेस बोलते हैं। और यहाँ के टर्म में हम लोग जो बीम के अगर टर्म में देखेंगे तो हम लोग उसको Bending Stress बोलेंगे। समझ में आ रहा है कि मतलब क्या है कि जैसे कि एक कोई ऐसा फोर्स हो या लोड हो जो कि अप्लाई हो रहा है हमारे बीम पर, और उस फोर्स की वजह से फिर क्या होगा, बीम के अंदर इंटरनल रेजिस्टेंस मतलब आंतरिक क्या होगा, प्रतिरोध उत्पन्न होगा, ठीक है, आंतरिक प्रतिरोध उत्पन्न होगा और उसी को हम लोग बोलेंगे Bending Stress. तो सभी लोग को समझ में आ चुका है Bending Stress होता क्या है। जैसे किसी बॉडी पर हम लोग लोड लगाते थे तो क्या होता था, उस पर लोड लगाने की वजह से अंदर से एक प्रतिरोध उत्पन्न होता था जिसको हम लोग स्ट्रेस बोलते थे। बट यहाँ पे हम लोग इसको बीम में किस तरह से बोलेंगे कि जब किसी बीम पर हम लोग इस पॉइंट पर लोड लगाएंगे, इसके सेंटर पॉइंट पे, तो क्या होगा, ये बीम बेंड करेगी। जब बेंड करेगी तो ये बेंड तो करे, करेगी ही जब, क्योंकि लोड लग रहा है, लेकिन इसके अंदर से एक आंतरिक जो है प्रतिरोध भी तो उत्पन्न होगा, उसको रोकने की कोशिश भी तो करेगा। जो वही रोकने की कोशिश करता है, आंतरिक प्रतिरोध उत्पन्न होता है या इंटरनल रेजिस्टेंस जिसको बोलते हैं, उसी के हम लोग बोलते हैं आपका Bending Stress. क्लियर, समझ में आ गया सभी लोग को?
चलिए तो आगे देखते हैं हम लोग इसमें, ठीक है, आगे इसमें देखते हैं तो इसको कैसे हम लोग डिफिनीशन के रूप में लिख सकते हैं, ठीक, कैसे इसको हम लोग डिफिनीशन के रूप में लिख सकते हैं। तो सेम जो मैंने अभी बताया है सेम उसी को लिख सकते हैं आप लोग कि लिखिए, अपने लैंग्वेज में लिखना है सभी लोग को Bending Stress, ठीक है, कि एक ऐसा फोर्स, ठीक, एक ऐसा फोर्स, कोई भी फोर्स हो, फोर्स या लोड, या लोड, क्लियर, जो बीम, जो बीम को बेंड करेगा, ठीक, तो क्या करेगा ये, बेंड करेगा बीम को, और उस फोर्स की वजह से, उस फोर्स की वजह से क्या होगा, बीम में जो इंटरनल, बीम में जो इंटरनल रेजिस्टेंस, इंटरनल रेजिस्टेंस को हम लोग बोलते हैं आंतरिक प्रतिरोध, ठीक, आंतरिक प्रतिरोध, ठीक है, आंतरिक प्रतिरोध उत्पन्न होगा, उसे हम Bending Stress कहते हैं। क्लियर? तो सभी को समझ में आ चुका होगा कि Bending Stress हम लोग किसको बोलते हैं। क्लियर है? चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं, आगे देखते हैं अब। तो आप लोग समझ गए। अब देखिए ये जो बीम है ना, ये किसी भी सेक्शन में हो सकता है, कोई भी सेक्शन इसका हो सकता है, ठीक है, चाहे वो I section हो, चाहे वो चैनल सेक्शन हो, चाहे वो, अ, खोखला आपका जो चैनल होता है वो हो, या फिर आपका जो है सर्किल या सर्कुलर हो, या फिर जो है आपका, अ, खोखला जो आपका सर्कुलर होता है, हॉलो सर्कुलर वो हो, तो कोई भी ये सेक्शन हो सकता है ये जो हम बीम ले रहे हैं। क्लियर है? ऐसा नहीं कि केवल आपका रेक्टेंगुलर ही हो, ठीक है, I section अगर सिमेट्रिकल है तो वो भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, अनसिमेट्रिकल भी हो सकता है। क्लियर, समझ में आया? तो कोई भी बीम हो सकता है। तो आप समझिए, मैं फिर से एक बार आपको डेफिनेशन बता दूं कि कोई एक ऐसा फोर्स जैसे कि ये डब्लू लग रहा है, ठीक है, इस डब्लू लोड के लगने के कारण क्या होगा, बीम जो है बेंड करेगा, मतलब ये झुकाव होगा इसमें, और उस फोर्स की वजह से, आ, इसके अंदर से इसकी आंतरिक प्रतिरोध उत्पन्न होगा, इंटरनल रेजिस्टेंस इसमें जो है उत्पन्न होगा, जिस उसी को हम लोग क्या कहेंगे, Bending Stress कहेंगे। समझ में आ गया सभी लोग को? चलिए तो इसको नोट कर लेंगे सभी लोग।
ठीक है, चलिए तो हम आगे देखते हैं इसमें जो है, ठीक, और इसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, इसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करेंगे तो इसको समझिए आप लोग, ठीक है। तो इसको लिख लीजिए कि इसे सिग्मा बी से प्रदर्शित करते हैं, सिग्मा बी से प्रदर्शित करते हैं। क्लियर, समझ में आ रहा है? चलिए, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, सिग्मा बी से प्रदर्शित करते हैं। और आगे लिखेंगे अब इसमें, ठीक है। चलिए, तो ये बेंडिंग स्ट्रेस क्लियर हो गया ना सभी को। अभी भी अगर डाउट हो तो दोबारा वीडियो को रिवाइज करके आप देख सकते हैं बाद में, ठीक है। और एक चीज़ और, ठीक, चलिए तो आगे इसमें देखते हैं कि बेंडिंग जो है सिंपली सपोर्ट और कैंटिलीवर के लिए कैसे कैसे होगा, ठीक है। ये तो हमारा, चलिए तो आगे देखते हैं कि bending, bending in simply supported, supported beam, ठीक, और इधर जो है हम लोग देख लेते हैं एंड कैंटिलीवर। तो ये जानना जो बहुत ज़रूरी है इसलिए कि दोनों में कैसी बेंडिंग होगी, समझ रहे हो, दोनों में किस तरह की जो है बेंडिंग होगी। क्लियर। तो अभी तो यहाँ पे हमने देखा है कि सिंपली सपोर्टेड है ये, तो सेम यहाँ पर वही आप फिर से फिगर बना सकते हैं कि देखिए ये सिंपली सपोर्टेड में आपका बेंडिंग हो रहा है, ठीक। तो सिंपली सपोर्टेड में कुछ इसी तरह से होगा जैसा मैंने पहले बताया था। क्लियर है ये, ठीक। इस पे डब्लू लोड लग रहा है, इसकी वजह से ये बेंड कर रहा है। क्लियर। अच्छा, इसका जो न्यूट्रल एक्सिस होगा वो कहाँ होगा, यहाँ पर होगा, ठीक। देखिए कुछ लोग सोच रहे हैं सर न्यूट्रल एक्सिस होता क्या है, बताया ही नहीं। देखिए न्यूट्रल एक्सिस वो आपका होता है कि जिस पॉइंट पर, सॉरी जिस सतह पर, ठीक है, जिस सतह पर मान लीजिए बीम है, इस बीम के जिस सतह पर जो आपका ये जो बीम बेंड कर रहा है वहाँ पर इनकी जो सतह की जो वैल्यू होगी ना वो चेंज नहीं होती है, मतलब ये इसमें कोई बेंडिंग नहीं होगा, समझ रहे हो, इसकी लंबाई समान होती है। तो जिस पॉइंट, जिस सतह पर बीम बेंड होने के बाद भी इनका जो लेयर है ना ये, ये इनमें कोई बदलाव ना आए, ठीक है, उसी पॉइंट को हम लोग बोलते हैं न्यूट्रल एक्सिस, ठीक, उसी अक्ष को। तो इस अक्ष पे क्या होगा कि हमारा जो ये बीम है आपको दिख तो भले ही रहा इस तरह से, लेकिन इसके जो लेंथ में कोई बदलाव नहीं है। लेंथ में जो बदलाव है वो बदलाव केवल इस पॉइंट के ऊपर होगा और इस पॉइंट के नीचे होगा, मतलब ये वाली जो लेयर है ना ये लेयर के नीचे होगा और लेयर के ऊपर होगा। क्लियर है। देखते हैं कैसे इसमें जो बदलाव होगा।
क्लियर। तो न्यूट्रल एक्सिस समझ में आ गया कि वो लेयर है ये, उस लेयर पे ये एक्सिस का मतलब बन रहा है कि जिस पर हमारा जो है आ, आ, जो आपका प्रतिरोध उत्पन्न हो रहा था, इसमें कोई भी चेंजिंग नहीं होगा, इसके कोई भी इसमें स्ट्रेस नहीं डेवलप होगा। क्लियर है। चलिए उसमें न्यूट्रल रहेगा। अब देखते हैं इसमें जो है ऊपर की तरफ किस तरह का हमारा ये जो लग रहा है। तो देखिए ये जो हमारा अगर हम ये नीला वाला दिखा रहे हैं, जो ध्यान से देखेंगे, ठीक है, जो ये नीला वाला दिखा रहे हैं सभी लोग देखिए, ये ये हमारा जो है कंप्रेशन में आएगा। जब देखिए ध्यान से फिगर को ध्यान से देखेंगे कि जब इस पे हमारा क्या है कि लोड इस पे लग रहा था, लोड के कारण क्या होगा कि ये हमारा बेंड करेगा, और जब ये बेंड करेगा तो इधर का जो ये पूरा इधर बनेगा आपका जो इस पर स्ट्रेस आएगा, ये किस में होगा, ये कंप्रेशन में, मतलब एक दूसरे की इधर क्या करेगा आपस में दबाने की कोशिश करेगा, तो ये कंप्रेस हो जाएगा। तो इसलिए इसको हम लोग जो है कंप्रेशन, ये जो है हमारा एरिया हो जाएगा ये कंप्रेशन की तरफ। और जो ये नीचे वाला होगा ये क्या होगा, ये इसमें देखिए रेड वाला जो आपको दिख रहा है ये हमारा क्या करेगा, तनाव में आ जाएगा। क्लियर, ये क्या करेगा, तनाव में आ जाएगा। फिगर से समझें सभी लोग। ये देखिए ये जो रेड वाला दिख रहा है, क्योंकि ये जब इस तरह से बेंड करेगा तो इधर क्या होगा, ये तनाव में आएगा, दोनों इस तरह से तनाव में आएंगे, और तनाव में आने के कारण ये हमारा क्या होगा, इसमें जो है तनाव, इसमें जो है टेंसाइल स्ट्रेस उधर उत्पन्न होगा, और इधर क्या कौन सा स्ट्रेस उत्पन्न होगा, इधर कंप्रेशन होगा, क्योंकि ये दोनों अंदर की तरफ जाने की कोशिश करेंगे। क्लियर है, इसकी वजह से। अब यहाँ पर जो हमारा ये कंप्रेशन और टेंशन है, इसको हम लोग लिख लेते हैं कि हमारा कंप्रेशन होगा, कंप्रेशन होगा मतलब संपीड़न, ठीक है, और ये हमारा जो है रेड वाला जो है ये क्या होगा, टेंशन में होगा। क्लियर। चलिए तो न्यूट्रल एक्सिस ये है हमारा, ये न्यूट्रल एक्सिस है एन ए। क्लियर है। चलिए तो और इनकी एल लेंथ हो गई। तो ये फिना हो, ये फिनोमिना जो बन रहा है आपका, ये सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए है। क्लियर। तो ऐसा सिंपली सपोर्टेड बीम ही में ही रहता है, ऊपर कंप्रेशन और नीचे टेंशन में। समझ गए सभी लोग। चलिए तो आगे चलते हैं। अब हम आगे हम लोग जो चलेंगे इसमें देखिए हमारा क्या है, सपोज that मान लेते हैं कंटिलीवर बीम है, ठीक है, क्या है, कंटिलीवर बीम है। क्लियर। ये जो कंटिलीवर बीम है आपका, ये देखिए कुछ इस तरह से होता है। एक सिरा इसका क्या होता है, आबद्ध होता है, दूसरा भी सिरा क्या होता है, फ्री होता है। जो फ्री वाला सिरा है, ये फ्री वाला हमारा सिरा है, इस पर मान लो सपोज that W W load लग रहा है, ठीक, ये ए है, ये बी है, ठीक। अब इसमें कैसे बेंडिंग होंगी आपकी कैंटिलीवर में, तो जब भी कैंटिलीवर में बेंडिंग होगी कुछ इस तरह से बेंडिंग होगी। देखिए यहाँ पे जब लोड लगेगा तो ये क्या होगा, कुछ इस तरह से बेंडिंग होगी। ध्यान से देखेंगे सभी लोग, कुछ इस तरह से देख रहे हैं, इस तरह से। और इसका जो न्यूट्रल एक्सिस होगा वो कुछ इस पॉइंट पर होगा, ध्यान से देखिए इस पॉइंट पर। क्लियर। अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पर जो ये निचला वाला है, ये निचला वाला कंप्रेशन में हो जाएगा और ऊपर वाला क्या होगा, टेंशन में हो जाएगा। तो ये ऊपर वाला जो हमारा है ये टॉप फाइबर इसको बोलते हैं, इसलिए इसके ऊपर वाला जो लेयर है ये टेंशन में हो जाएगा और नीचे वाला लेयर कंप्रेशन में हो जाएगा। तो सभी लोग इस चीज़ को ध्यान में हमेशा रखेंगे कि जो बेंडिंग होगा बीम में वो हमेशा जो है कैंटिलीवर में जो है टेंशन जो है ऊपर होगा और कंप्रेशन नीचे होगा, और सिंपली सपोर्टेड में जो है टेंशन नीचे होगा, कंप्रेशन ऊपर होगा। क्लियर, समझ में आया? चलिए अब आगे इसमें देखेंगे। अच्छा, इसको लिख लेते हैं पहले कि ये टेंशन होगा और ये कंप्रेशन में होगा, संपीड़न में। क्लियर, समझ में आया सभी लोग को? चलिए, और बाकी इसमें लिखने की कुछ ज़रूरत नहीं है कि क्या टेंशन है क्या इनकम, ठीक, ऐसा नहीं, आपको बस समझने के लिए बताया गया है। क्लियर। चलिए, कि ये समझ में आ जाना चाहिए कि हाँ किधर कंप्रेशन होता है किधर टेंशन होता है। इसका डेरिवेशन कराएंगे पूरा एकदम अच्छे से, ठीक है, जब तक डेरिवेशन नहीं होगा, क्योंकि ज़्यादातर एग्जाम में डेरिवेशन पूछता है या फिर न्यूमेरिकल पूछता है या फिर एजम्पशंस पूछता है। तो चलिए हम लोग अब एजम्पशंस की तरफ चलते हैं। तो एजम्पशंस में हम लोग जो चलेंगे उसमें हम लोग एक एक चीज़ को समझते चलेंगे और लिखते चलेंगे। क्लियर। तो सभी लोग ध्यान से देखेंगे और लिखेंगे, नोट भी कर लेंगे। एजम्पशंस सीमा, इसकी जो, जो है आ, क्या इसकी सीमा आ, सीमाएं हैं उसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो लिख लीजिए assumptions for the pure or simple theory bending. अच्छा, एक चीज़ मैंने नहीं बताया आपको कि देखिए जब भी आपकी जो बेंडिंग होगी ना, वो बेंडिंग बीम में जब होगी तो वो प्योर बेंडिंग होगी, ठीक है। देखिए होती तो आ, आपकी दो इसमें जो है, जो आपका लोड होता है, लोड के कारण हमारा दो इसमें पॉसिबिलिटीज़ बनते हैं। देखिए हम बता दें एक बार आपको, यहाँ पे समझ लीजिए थोड़ा सा। देखिए हमारी जो लोड लगने के कारण क्या होगा, बीम में हमारी जो है दो पॉसिबिलिटीज़ बनेंगी, एक तो होगा सीयरिंग, एक होगा बेंडिंग, ठीक है। इसमें जब भी लोड लगेगा, इसमें जो लोड लग रहा है ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है केवल बेंडिंग ही हो, ठीक है। हो सकता है इसमें सीयरिंग हो जाए, ठीक है, हो सकता है इसमें सीयरिंग हो जाए और हो सकता है कि बेंडिंग भी हो, हो सकता है कि दोनों हो। तो ये दोनों फिनोमेनाएं इसमें हो सकती हैं, बट हम यहाँ पे जो पढ़ रहे हैं ये केवल हम लोग बेंडिंग के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है। केवल हम इसमें बीम के लिए पढ़ रहे हैं तो बीम में दोनों हो सकती हैं, तो केवल हम यहाँ बेंडिंग के लिए पढ़ रहे हैं, इसीलिए हम यहाँ पे सीयरिंग की कोई चर्चा नहीं करते हैं, ठीक। देखिए जो इसमें, इसमें जो सीयरिंग होगा बीम में कुछ इस प्रकार से यहाँ पर सीयरिंग हो सकती है, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर सीयरिंग हो सकती है, क्लियर, लोड के कारण। तो ये हम जो है इसके जो नेक्स्ट चैप्टर है छठवां चैप्टर, उसमें देखेंगे, तो इसीलिए कन्फ्यूजन ना होइएगा। यहाँ पे हम लोग बेंडिंग जो है के लिए बस देखेंगे, बीम के बेंडिंग के लिए, इसीलिए हम लोग इसको प्योर बेंडिंग कहते हैं। अगर कभी भी एग्जाम में प्योर बेंडिंग करके आएगा तो आपको यही लिख कर आना है और कुछ नहीं लिख के आना है। क्लियर है, क्योंकि प्योर बेंडिंग मतलब होता है फिर ये इस जो हमारा सीयरिंग हो रहा है, ठीक है, ये इसको नहीं वो कंसिडर करेगा। क्लियर। चलिए तो अब एजम्पशंस में हम लोग ध्यान देते हैं, एजम्पशंस पे ध्यान देते हैं सभी लोग। क्लियर। चलिए तो एजम्पशंस फॉर द प्योर या सिंपल थ्योरी बेंडिंग, क्लियर है। चलिए ठीक, तो इसमें जो है अच्छा इसका हिंदी भी लिख लें, थोड़ा सा हिंदी भी लिख लेते हैं सभी लोग, नहीं तो आप लोग प्रॉब्लम होगी। ठीक, तो इसका हिंदी जो होगा वो होगा आपका एजम्पशंस का, एक मिनट रुक जाइए। हम्म, शुद्ध या सरल नमन सिद्धांत के लिए समीकताएं, ठीक है। तो ये लिख लीजिए कि शुद्ध या शुद्ध या सरल, प्योर मतलब शुद्ध हो गया आपका, ठीक है, सरल नमन सिद्धांत के लिए, नमन सिद्धांत के लिए मान्यताएं। तो जो ये बेंडिंग हो रहा है ना, ये इनकी क्या लिमिट है, मतलब लिमिटेशंस होंगी ना कुछ, ऐसा तो है नहीं चाहे जैसे इसको बेंड करा देंगे, तो है भाई इनकी लिमिटेशंस, ठीक है। इनकी लिमिटेशंस क्या है, है ऐसा नहीं है कि आप चाहे जिधर से इसको चाहे जैसे बेंड करा देंगे, ठीक। इनमें कुछ कंडीशंस हैं, उनको हम लोग देख लेते हैं क्या क्या होंगे। क्लियर है। चलिए आगे देखिए इसमें क्या होगा। तो पहला पॉइंट इसमें लिखेंगे एजम्पशंस में, एजम्पशंस में पहला पॉइंट लिखेंगे कि धरन का पदार्थ, धरन का पदार्थ या बीम का पदार्थ, धरन का पदार्थ कैसा होना चाहिए, पदार्थ सर्वागसम, सर्वागसम मतलब होमोजीनियस तथा समगुण, समगुण मतलब आइसोट्रॉपिक, आइसोट्रॉपिक होना चाहिए। अच्छा, ये क्या चीज़ है भाई, अब आपको ये डाउट हो गया। देखिए यहाँ कहना, इसका कहना ये है कि जो हमारा बीम है, जो हमारा बीम, ये मान लो सपोज बीम है, इस बीम का जो मटेरियल है वो मटेरियल होमोजीनियस होना चाहिए और आइसोट्रॉपिक भी होना चाहिए, ठीक है। इनकी ये कंडीशन, ऐसे नहीं चाहे जो मटेरियल का आप उठा के लेकर आकर बनाएंगे, ऐसा नहीं है। इनका जो प्रॉपर्टीज़ है वो भी क्या है, आइसोट्रॉपिक होना चाहिए और होमोजीनियस। देखिए इसमें क्या है कि होमोजीनियस का मतलब आप लोग क्या समझ रहे हैं। देखिए होमोजीनियस का मतलब होता है कि किसी भी पॉइंट पर जो है मटेरियल जो है सेम हो। सपोज that कि ये हमारा, ये सपोज that हम मान लेते हैं कि ये बीम है, ये जो पेन आप लोग को दिख रहा है ये पेन क्या है, बीम है। अब इसमें जो होमोजीनियस की बात अगर हम करें, केवल होमोजीनियस की भी हम चर्चा कर रहे हैं, ठीक है, ये हम मान लेते हैं कि बीम है। इसका कहना है कि किसी भी पॉइंट पे, मान लो ये पॉइंट है, ठीक है, मान लेते हैं कि हमारा जो है ये पॉइंट है कोई, ठीक, इस पॉइंट पर क्या है कि हमारा बीम जी इस पॉइंट पर जैसा होगा इसका मटेरियल वही इस पॉइंट पर भी होगा, ठीक है, या इस पॉइंट, किसी भी पॉइंट पर आप अगर इस मटेरियल को देखेंगे तो इस मटेरियल का जो है जो प्रॉपर्टीज़ होगा वो सेम होगा, क्लियर, किसी भी पॉइंट पर। तो ये अगर जिस अगर इस किसी भी पॉइंट पर इसका मटेरियल की प्रॉपर्टीज यदि सेम होता है तो उसको हम लोग होमोजीनियस बोलते हैं। और जो आइसोट्रॉपिक होता है वो किसी भी डायरेक्शन में, किसी भी डायरेक्शन मतलब तीन ही डायरेक्शन होते हैं। एक आपका ये देखिए ये एक्स एक्सिस हो जाएगा, एक इधर जो है वाई एक्सिस हो जाएगा, ठीक, सॉरी ये जेड ऊपर हो जाता है और नीचे की तरफ वाई हो जाता है। तो तीन एक्सिस बनते हैं, इन तीनों एक्सिस में तीनों दिशाओं में इनकी जो प्रॉपर्टीज़ है वो सेम होनी चाहिए। तो होमोजीनियस आइसोट्रॉपिक में हमेशा अंतर समझना कि होमोजीनियस में किसी भी बिंदु पर जो इनकी प्रॉपर्टीज़ है वो क्या हो, सेम हो, और आइसोट्रॉपिक में किसी भी दिशा में इनकी प्रॉपर्टीज सेम होनी चाहिए, ठीक है, इनका गुण सेम होना चाहिए। क्लियर है? चलिए तो आगे देखते हैं। दूसरा जो हमारा पॉइंट है, ठीक, दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट इसमें लिखिए, ठीक है। दूसरा, लोड लगाने से पहले फिर क्या हो, बीम हमारा जो है स्ट्रेट है। देखिए लोड लगाने से पहले क्या होगा, बीम हमारा स्ट्रेट हो, तो लिख लीजिए इसको पहले, फिर बताते हैं। लोड लगाने से पहले बीम स्ट्रेट मतलब सीधा, ठीक है, स्ट्रेट है, और जैसे ही और जैसे ही लोड अप्लाई करते जाएंगे करते जाएंगे क्या होगा, बीम बीम बेंड होने लगेगा, ठीक, तो बीम बेंड होने लगेगा, क्लियर। और फिर जब हम लोड हटाएंगे, और लोड हटाने पर पोज-, अपने पोजीशन में आ जाएगा, पहले वाले पोजीशन में आ जाएगा, ठीक है। तो दूसरी जो सीमाएं हैं इनकी, इनकी दूसरी जो सीमाएं हैं, मतलब बीम, इसका मेन अगर देखें तो बेसिकली कहना है कि बीम जो है वो परमानेंट डिफॉर्मेशन नहीं होता है, ठीक है। बीम का जो है परमानेंट डिफॉर्मेशन नहीं होता है, मतलब कि लोड लगाने पर जो है, लोड, लोड लगाने से पहले हमारा बीम क्या था, स्ट्रेट था, मतलब सीधा था, ठीक। मान लेते हैं हम सपोज that ये हमारा जो है, आ, यही मान लेते हैं, ये आ, मान लेते हैं ये बीम है, ठीक है। ये हमारा लोड लगाने से पहले स्ट्रेट है, सीधा है, क्लियर। ये क्या है, बीम लोड लगाने से पहले स्ट्रेट है, सीधा है। और जब इस पर हम लोग लोड अप्लाई करेंगे, जैसे इस पर लोड अप्लाई हुआ तो क्या होगा, ये बेंड करेगा, देखो ये बेंड करेगा, ठीक है। जब ये बेंड करेगा तो इसका मतलब ये है कि जैसे ही लोड हम लोग हटाएंगे, मान लीजिए यहाँ पर हमने लोड लगाया, ये बेंड कर रहा है, ठीक है, और जैसे ही लोड हटाया ये पुनः अपनी स्थिति में आ जाएगा, ठीक। इनकी ये सीमाएं हैं। तो ऐसा होना चाहिए आपका बेंड लगाने, मतलब लोड लगाने पे बेंड करे और जैसे ही लोड हटाएं तो वो क्या हो, अपनी पुरानी स्थिति में आ जाए। तो ये हमारी दूसरी कंडीशन इसकी है, क्लियर। और तीसरी कंडीशन हम लोग देखते हैं इसमें क्या होगा, तीसरी कंडीशन, ठीक। तो तीसरा वाला लिखें सभी लोग, क्लियर। तो लिख लीजिए, नमन प्रतिबल प्रत्यास्था सीमा के अंदर हो और हुक्स लॉ जो है क्या होगा, हुक्स लॉ, हुक्स लॉ जो है फॉलो करे। तो ये भी लिखिए, ये कंडीशन तो आप लोग सो में पढ़ते ही हमेशा पढ़ते आए हैं और इसको मैंने बताया भी, स्टार्टिंग में भी बताया था कि नमन प्रतिबल प्रत्यास्था सीमा मतलब इलास्टिक लिमिट के अंदर और हुक्स लॉ, हुक्स लॉ सभी लोग समझ रहे हैं क्या होता है, हुक्स लॉ फॉलो करना चाहिए, ठीक। तो हुक्स लॉ क्या है आपका, जो stress is directly proportional to strain, clear. इसको वो फॉलो करना चाहिए जो आपकी बीम है, क्लियर है। तो इसमें जो हमारा Bending Stress होगा वो किसके बीच रहना चाहिए, किसके अंदर रहना चाहिए, तो इलास्टिक लिमिट के अंदर रहना चाहिए। कि मतलब जो हमने वो जस्ट ऊपर बताया है कि उस पर जब लोड लगे तो वो हमारा बेंड करे, लेकिन जैसे ही लोड हटाया जाए वो अपने रीगेन कर ले, अपने सेम पुरानी वाली स्थिति में आ जाए, तो इसके अंदर होना चाहिए, इलास्टिक लिमिट के अंदर, क्लियर। चौथा पॉइंट हम लोग इसमें लिखेंगे, चौथा पॉइंट, तो चौथा पॉइंट लिख लीजिए कि धरन में केवल नमन प्रतिबल होता है, ये भी पॉइंट ऊपर बता दिए हैं, ठीक है। तो लगभग पॉइंट हमने ऊपर सब बता दिया है, ये भी लिख लीजिए, धरन में केवल नमन प्रतिबल होता है, ये केवल इसी के लिए, बेंडिंग के लिए, ठीक है। ये जो हमारी सीमांता मान्यताएं हैं केवल बेंडिंग के लिए है, समझ रहे हो। केवल इसमें क्या होगा, नमन प्रतिबल होगा और शियरिंग नहीं होगा। होता तो दोनों है, पॉसिबिलिटीज तो दोनों बनती हैं, बट इसके लिए जो मान्यताएं हैं, सीमाएं हैं, वो यही है कि केवल इसमें क्या होगा, आपका नमन प्रतिबल होगा, अपरूपण प्रतिबल कंसीडर हम नहीं करेंगे, अपरूपण प्रतिबल कंसीडर नहीं करेंगे। क्लियर सभी को? डाउट, ये डाउट क्या एकदम ऊपर बता ही दिए थे, होता तो दोनों है बट हम इस चैप्टर में नहीं कंसिडर करेंगे, इसलिए हम लोग ये सीमन हमारे जो प्योर बेंडिंग में अगर बात करें तो प्योर बेंडिंग में ये हम केवल नमन को कंसीडर करते हैं और अपरूपण को नहीं कंसीडर करते हैं। क्लियर? पांचवें पॉइंट पर हम लोग देखेंगे न्यूट्रल एक्सिस पर, ये भी मैंने बताया था, ठीक है। न्यूट्रल, न्यूट्रल एक्सिस पर जो लेयर होंगे वो बेंडिंग एक्शन में भाग नहीं लेंगे, भाग नहीं लेंगे। इसीलिए तो मैंने बताया था कि जो न्यूट्रल एक्सिस उसी को हम लोग बोलेंगे ना कि जिस जो लेयर क्या होगा कि उनमें कोई बेंडिंग नहीं होगी, उनका जो लंबाई है उनमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, उनकी लंबाई सेम रहेगी, ठीक है। तो इसीलिए इसमें भाग नहीं लेते हैं। जो हमारा, अ, न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर जो होगा कंप्रेशन में होगा वो कंसीडर होगा, उसके जो नीचे होगा वो टेंशन में होगा वो कंसीडर होगा। क्लियर है, समझ में आ गया सभी को ये पॉइंट? तो ये पांचों जो है एजम्पशंस आप लोग क्या करिएगा, इसको ध्यान में रखिएगा। क्लियर है, समझ में आया सभी लोग को? चलिए तो ये यहाँ पर थोड़ा सा उसको देख लेंगे जो न्यूट्रल एक्सिस वाला है, नहीं तो फिर एक कुछ लोगों को डाउट होने लगेगा। देखिए ये क्या है, मान लो सपोज that ये बीम थी, ठीक, और ये सिंपली सपोर्टेड पे ही ये इस तरह से कुछ बेंड हो रही थी, ठीक, ठीक है, और ये हमारा क्या है, न्यूट्रल एक्सिस बन रहा था। क्लियर सभी को? ये देखिए न्यूट्रल एक्सिस बन रहा था और इसमें ऊपर वाला क्या था हमारा, ऊपर वाला जो है ये कंप्रेशन में मानते हैं, नीचे वाला टेंशन में, या हो सकता है कि ऊपर वाला टेंशन हो नीचे वाला कंप्रेशन हो, उसके केस में जो हमारा, अ, फिक्स्ड बीम था। क्लियर। तो इसमें देखिए ये हमारा न्यूट्रल एक्सिस में क्या होगा, नॉट इन बेंडिंग, मतलब बेंडिंग में नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये क्या है, नॉट इन बेंडिंग, ये बेंडिंग में नहीं होना चाहिए। और इनका जो क्रॉस सेक्शन होगा ना इस लेयर का, ये तो बहुत पतला लेयर दिख रहा है, हो सकता है कुछ इसकी थिकनेस हो, ये जो क्रॉस सेक्शन होगा इनका जो होगा वो सेम होगा, चाहे बिफोर बेंडिंग हो, ठीक है, या बिफोर जो है बेंड हो या आफ्टर बेंडिंग, ठीक है। तो बिफोर या आफ्टर बेंडिंग इनका जो क्रॉस सेक्शन होगा वो सेम होना चाहिए, कोई परिवर्तन नहीं। देखिए जब लंबाई में नहीं परिवर्तन होगा तो जाहिर सी बात है उनके एरिया में भी परिवर्तन नहीं होगा। यदि इनके लंबाई में परिवर्तन होता तो उनके एरिया में भी परिवर्तन होता, ठीक है। इन सच हर एक कंडीशन को आप लोग समझ समझिए और इसको एकदम कॉन्सेप्ट से, जिसको अगर कहीं भी डाउट हो तो जब ये आपका क्लास कंप्लीट हो जाएगा तो दोबारा वीडियो को रिवाइज करके देखिएगा और अपने लैंग्वेज में लिखने की कोशिश करिए, ठीक है। हम तो ये चाहते हैं कि सब लोग अपने लैंग्वेज में लिखेंगे तो अच्छे से लिख ये लिखा जाएगा, बुक बुकिश लैंग्वेज को ना अपनाएं। क्लियर। चलिए तो अब हम लोग देखते हैं इसमें फ्लेक्सरल फार्मूला। तो एक बार यहाँ पे फ्लेक्सरल फार्मूला लिख लेते हैं आप सभी लोग, ठीक है, क्योंकि जस्ट इसके पास में रहेगा तो आप लोगों के ध्यान में रहेगा। बाकी वहाँ पे डेरिवेशन तो अभी हम लोग करेंगे, क्लियर। अभी हम डेरिवेशन करेंगे, पहले यहाँ पे फ्लेक्सरल फार्मूला को लिख लें ताकि न्यूमेरिकल वगैरह लगाने में हमेशा याद रहे, क्लियर, अलग से, ठीक। तो फ्लेक्सरल या बेंडिंग फार्मूला, तो बेंडिंग को हम लोग फ्लेक्सरल भी बोलते हैं, क्लियर है। चलिए, तो ये हमारा हो गया नमन सूत्र, नमन सूत्र। तो नमन सूत्र क्या होगा आपका, इसका ध्यान से देखें तो ये होगा आपका M by I, M by I equal to sigma B upon Y equal to E upon R. तो यही फार्मूला हम डेराइव करके इसको निकालना है और अभी हम आगे जो है इसको डेराइव करेंगे, क्लियर है। आगे हम लोग क्या करेंगे, इसको डेराइव करेंगे ये, ठीक। तो इसको बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, ध्यान में रखना, क्योंकि इससे न्यूमेरिकल वगैरह आ सकता है और इसका डेरिवेशन तो आता ही आता है आपके एग्जामों में, क्लियर है। चलिए, और अब इसमें देखिए इसका जो नोटेशन है उसको लिख लेते हैं और जान, ताकि आपको न्यूमेरिकल वगैरह कैलकुलेशन करने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो वेयर लिख लीजिए, जहाँ पर हमारा यम जो होगा, यम क्या होगा, बेंडिंग मोमेंट, यम क्या होगा, bending moment newton into mm, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं नमन, हिंदी में नमन आघूर्ण। तो हिंदी इंग्लिश वाले दोनों लोग इसको पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। आई आपका क्या होता है, आई होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, देखिए, इसीलिए मैंने मोमेंट ऑफ इनर्शिया चैप्टर को पहले बताया और वहाँ पर इसीलिए बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल नहीं कराया हूँ, क्योंकि यहाँ पर इसी को इम्प्लीमेंट करके हमको निकालना रहता है। क्लियर? तो जो चैप्टर पहले वहाँ पर अलग से रख दिया है, पहले इसी में था, पहले इसको वो पढ़ना पड़ता था, फिर इसको पढ़ना पड़ता था। क्लियर है? क्रॉस सेक्शन, तो moment of inertia for beam section, beam cross section, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा एम एम की पावर फोर, मतलब जड़ता घूर्ण, जड़ जड़त्वा आघूर्ण। क्लियर? उसके बाद हमारा जो सिग्मा बी यहाँ पर होगा, और ये बता दूं डिप्लोमा में कहीं कहीं बुकों में ये सिग्मा बी को हम लोग एफ उसमें दिखाया गया है, तो आप चाहे एफ दिखाइए चाहे सिग्मा दिखा दिखाइए, बात एक ही है। क्लियर? बात क्या है, एक ही है। चलिए, तो सिग्मा बी इक्वल टू आप लोग देख लीजिए यहाँ पर क्या होगा, बेंडिंग स्ट्रेस, नमन प्रतिबल। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं। वाई इसमें क्या होगा, वाई क्या होगा, तो नोटेशंस इसीलिए यहाँ लिखा दे रहा हूँ, आगे चल के जब डेरिवेशन कराऊंगा तो वहाँ पर मैं नोटेशंस नहीं लिखाऊंगा, वहाँ पर सीधे डेरिवेशन करके हम लोग फार्मूले को प्राप्त कर लेंगे। क्लियर? चलिए, तो डिस्टेंस ऑफ वाई क्या होगा, distance of of layer subjected to bending from neutral axis, किसमें होगा, एम एम में होगा। ये कैसे आएगा, देखिए, जब हमारी बीम में क्या होती, क्या होता है, बेंडिंग हो जाता है ना, ये बीम में हमारा क्या हुआ, ये क्या हुआ, बेंडिंग हो गया इस तरह से, ठीक। देखिए सभी लोग ध्यान से, इस तरह से बेंडिंग जब हो गया तो इसमें हमारा क्या होगा कि इसमें कुछ न्यूट्रल एक्सिस यहाँ पे लाई करेगा इसका, ठीक है, न्यूट्रल एक्सिस लाई करेगा, ठीक। अब ये क्या है हमारा जो ये ये वाली जो वैल्यू है टॉप से यहाँ तक की जो वैल्यू होती है इसको हम लोग बोलते हैं वाई, ठीक है। टॉप से न्यूट्रल एक्सिस तक की वैल्यू को हम लोग बोलते हैं वाई, ठीक है, जिस पर बेंडिंग निकालना हो। सपोज that आपको बेंडिंग मैं कह दूं कि इस पॉइंट पर निकालो तो ये डिस्टेंस वाई की क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी। कह दूं इधर नीचे से निकालो तो जिस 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 हाइट पर आपसे जिस पॉइंट पर पूछे, जिस हाइट पर पूछे आपसे बेंडिंग कि हाँ इतने हाइट पर निकालिए, इतनी ऊंचाई पर निकालिए या इस पॉइंट पर निकालिए, वहाँ की जो डिस्टेंस होगी वही हमारी वाई होती है। समझ में आया सभी लोग को? चलिए, तो इस और इसमें और ये जो आर है, आर क्या होगा इसको नोट कर लें, और ई क्या होगा तो वो भी बता देते हैं फिगर के माध्यम से। क्लियर? तो यहाँ पर हर एक चीज़ क्लियर एकदम करते चलो सभी लोग। तो इसमें लिख लो आप लोग, ई ई होगा आपका यांग मॉडुलस, ई क्या होगा? Young's modulus. क्लियर? ई क्या होगा आपका? Young modulus. चलिए, modulus of elasticity, elasticity for beam. Clear? तो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी सभी को पता होगा, मैंने इसको बताया भी, इससे न्यूमेरिकल भी कराया है पिछली क्लासों में। ठीक, आर क्या है आपका? Radius of curvature, radius of curvature of beam. ये कहाँ से कैसे निकलता है उसको भी बताते हैं। अब इसका हिंदी हो जाएगा आपका धरन की वक्रता त्रिज्या। क्लियर? अब ये धरन की वक्रता त्रिज्या कहाँ से होगी, देखिए ये जो है धरन की जो वक्रता त्रिज्या है वो क्या है, जैसे हमारा ये को बीम जब बेंड किया था तो बेंड बीम जब बेंड करेगा तो ये आर्क के फॉर्म में बन गया, और ये जो आर्क हमारा बन रहा है, जो चाप ये बन रहा है देख रहे हो, ये किसी पॉइंट से तो बन रहा होगा, जो जिस पॉइंट से ये बन रहा होगा वहाँ तक की ये जो दूरी होगी, ये ये जो दूरी होती है इसी को हम लोग बोलते हैं आर। समझ रहे हो भाई? ये जो रेडियस ये बनेगा जी, ये तो भाई जब बेंड हो गया तो किसी जो बेंड होगा तो किसी रेडियस में ही तो ये बेंड हो रहा है, ये जो चाप लग रहा है, तो जिस रेडियस से ये बेंड होगा, जहाँ वो कोई पॉइंट होगा ना, तो उस पॉइंट से यहाँ तक की डिस्टेंस, यही हमारा आर है, वक्रता, धन की वक्रता त्रिज्या। समझ गए? चलिए अब हम इसमें हम लोग जो है Bending Stress Diagram थोड़ा सा देख लेते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम कैसे बनेगा, और उसके बाद फिर हम लोग जो है इसका जो है डेरिवेशन करेंगे। क्लियर है? चलिए, अच्छा ये देखिए आप लोग इसका जो डायग्राम बनेगा कैसा बनेगा, तो देखिए bending stress distribution diagram, bending stress distribution diagram, clear? ये अब इस इसको हम लोग देखते हैं तो हम लोग सबसे पहले जो है सिमेट्रिकल सेक्शन के लिए देखेंगे। ठीक है, किसके लिए देखेंगे? सिमेट्रिकल सेक्शन के लिए। और सिमेट्रिकल सेक्शन जो है आ, हमारा जो है इस पर हम लोग समझेंगे। तो सिमेट्रिकल सेक्शन क्या होता है? सिमेट्रिकल सेक्शन आपका जो है किसी जो दोनों एक्सिसें होती हैं, यक्स और वाई एक्सिस, ठीक है, किसी भी जो सेक्शन होते हैं उनके क्रॉस सेक्शन पे दो एक्सिसेस होंगी, एक हो यक्स और एक, एक हो वाई। तो इन दोनों पर क्या है, इन दोनों पर जो है सिमेट्रिक हो, सेम हो, ठीक है, जो इनकी एक्सिसें हैं तो हमारा वो कहा, कहा जाएगा सिमेट्रिकल सेक्शन। क्लियर। तो देखते हैं हम लोग जो है, मान लो सपोज दैट आपका क्या है, ये पहला वाला symmetrical section, symmetric section, clear. ये देखिए, और अब क्या है, मान लो सपोज दैट हम मान लेते हैं कि हमारा जो है ये न्यूट्रल एक्सिस है, ये क्या है, न्यूट्रल एक्सिस, और इसी पे हम लोग सभी बीम को यहाँ पे दिखा देंगे। अब मानते हैं कि हमारा ये जो है ये मान मान लो ये रेक्टेंगुलर बीम है हमारा, ज़्यादा कर दिए क्या, ये जो है क्या है, रेक्टेंगुलर है। उसके बाद इधर आपका क्या है, हॉलो है, हॉलो रेक्टेंगुलर है, ठीक, ये। उसके बाद हमारा जो है ये सर्कुलर है, क्या है, सर्कुलर है। फिर हमारा जो है ये हॉलो सर्कुलर है, हॉलो सर्कुलर हो गया, ठीक। फिर उसके बाद क्या है, आई है। तो ये सब क्या है, सिमेट्रिकल सेक्शन है, ठीक। अब इनके जो बीच है ये इस तरह की अगर जो बीमें होंगी, ठीक है, इस तरह की जो बीमें, इसका तो मैंने फिगर बना के दिखा दिया था कैसे इसमें बेंडिंग होगा। तो इन सब इस इसमें जितनी ये बीमें हैं ये सब सिमेट्रिकल हैं, और इस पे जो न्यूट्रल एक्सिस लाई करेगा वो कहीं इस पॉइंट पर लाई करेगा। ये जो आपको ब्लैक वाला पॉइंट दिख रहा है ये हमारा न्यूट्रल एक्सिस है। क्लियर, न्यूट्रल एक्सिस है, ठीक है, उदासीन अक्ष, ठीक, हिंदी में बोलते हैं। अब ये क्या है, इसका क्रॉस सेक्शन है, सभी लोग देख रहे हैं ये क्या है, क्रॉस सेक्शन है इसका, ठीक, ये, ठीक है, ये हमारा सर्कुलर था, ये हॉलो सर्कुलर है, ठीक, इस तरह से। अब इसमें देखिए हमारा जो स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम बनेगा वो कुछ इस तरह से बनेगा। देखो ये इसको आगे लाइन को बढ़ा दो, देखिए ये। और इसका जो आ, टॉप फाइबर है, देखिए ये टॉप पे जो ऊपर की तरफ इसको हम लोग टॉप फाइबर बोलते हैं और नीचे की तरफ बॉटम फाइबर बोलेंगे। क्लियर है? तो टॉप फाइबर से जो ये न्यूट्रल एक्सिस से जो हाइट होगी, मैंने वहाँ पर वाई बताया था, तो ये क्या होगा, वाई सी हो जाएगा। वाई सी का मतलब क्या है, कंप्रेशन में है। ये भाई बीम है, बीम है, सिंपली सपोर्टेड बीम मान के चलते हम, सिंपली सपोर्टेड, तो ये क्या है हमारा वाई सी कंप्रेशन में हो जाएगा। ठीक है, ये सिंपली सपोर्टेड के लिए, सभी सिंपली सपोर्टेड के लिए बता रहा हूँ, वाई सी क्या हो जाएगा, कंप्रेशन में हो जाएगा। और यहाँ पे वाई टी क्या हो जाएगा, ये टेंशन में हो जाएगा। क्लियर? तो जब आ, हमारा ये कंप्रेशन में होगा तो ये कुछ इस तरह से क्या होगा, ये इधर की तरफ कंप्रेशन लगेगा और इधर इधर की तरफ क्या लगेगा, ये जो है टेंशन में लगेगा नीचे। देखिए अब हम लोग ये देखिए, इससे जाहिर सी इससे पता चल रहा है, जाहिर सी बात है ये पता चल रहा है कि देखिए न्यूट्रल एक्सिस पे जो है कोई इस पर देखिए स्ट्रेस नहीं डेवलप हो रहा है, न्यूट्रल एक्सिस पे कोई स्ट्रेस नहीं डेवलप हो रहा है। जैसे जैसे हम लोग नीचे आ रहे हैं वैसे वैसे हमारा जो है टेंशन में नीचे इंक्रीज होता चला जा रहा है। ठीक, देखिए बॉटम एकदम पाए तो सबसे ज़्यादा इंक्रीमेंट बॉटम पे हुआ। क्लियर है? और जैसे जैसे हम लोग ऊपर जाएंगे वैसे वैसे हमारा क्या है, कंप्रेशन जो हो रहा है, संपीड़न स्ट्रेस जो इसमें आएगा, ठीक है, कंप्रेसिव स्ट्रेस, वो क्या होगा, ये ऊपर की तरफ इंक्रीमेंट होता चला जा रहा है। क्लियर? तो ये हमारा हो जाएगा आपका सिग्मा बी, सिग्मा बी जो आपका Bending Stress हो रहा है, मतलब ये सिग्मा सी होगा कंप्रेशन में, और यहाँ पे सिग्मा बी जो होगा वो सिग्मा टी होगा, मतलब टेंशन में। क्लियर? समझ में आ गया सभी लोग को? तो इस तरह से आप लोग जब इसको समझेंगे ना, और ये जो कंडीशन है ना, ये condition for simply supported beam के लिए है, फॉर सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए। ऐसा नहीं है कि आप लोग आ, कह दें कि नहीं सर कंटिलीवर के लिए, ऐसा नहीं, कंटिलीवर के लिए चेंज हो जाएगा। क्लियर है? समझ में आ गया ये? चलिए अनसिमेट्रिकल के लिए देख लेते हैं। अन यहाँ पे क्या होगा, जो हमारा स्ट्रेस होगा ये सिग्मा जो है ये जीरो हो जाएगा, बी इक्वल, यहाँ पर इस पॉइंट पर, समझ रहे हैं? तो इस पॉइंट पर कोई चेंजिंग नहीं, मतलब सॉरी इस पे क्या होगा, कोई चेंजिंग नहीं होगा, इस पर कोई स्ट्रेस नहीं डेवलप हो रहा है, इसका कोई एरिया नहीं चेंज होगा, इसकी कोई लंबाई नहीं चेंज होगी न्यूट्रल एक्सिस पे, समझ रहे हो? जैसे ऊपर बढ़ेगा हमारा कंप्रेशन में होने लगेगा, कंप्रेशन इंक्रीज करने लगेगा, नीचे आएगा तो हमारा क्या होगा, टेंशन में होने लगेगा। ये केवल सिंपली सपोर्टेड बीम की कंडीशन में है। बाकी जब इसमें कंटिलीवर आ जाएगा तो ये वाला ऊपर चला जाएगा, ऊपर वाला नीचे आ जाएगा, मतलब ऊपर वाला फिर हमारा क्या होगा, टेंशन में हो जाएगा और नीचे वाला कंप्रेशन में हो जाएगा। समझ में गए सभी लोग? चलिए तो अब हम लोग जो है इसका डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम जो है अनसिमेट्रिकल के लिए देख लेते हैं, उसके बाद दोनों में डिफरेंस समझ आएंगे। क्लियर है? चलिए देखिए, जब सोम पढ़ रहे हैं आप ना, तो पढ़ें तो अच्छे से पढ़ें, नहीं तो पढ़े ही मत, ठीक है। कन्फ्यूजन वाला जो है ऐसा न रखें। और जिसको भी अभी भी जहाँ जिस पॉइंट पर डाउट है वो वीडियो को रिवाइज करके देख लीजिएगा, ज़रूर आपको उसका हल मिल जाएगा। क्लियर है? चलिए तो दूसरा जो हमारा होगा वो हम लोग अनसिमेट्रिकल के लिए देख लेते हैं, ठीक।
सिमेट्रिकल के लिए अनसिमेट्रिक सेक्शन। क्लियर, इस तरह से। और इसमें क्या है, हमारा न्यूट्रल एक्सिस कुछ इस पॉइंट पर होगा, ठीक है। न्यूट्रल एक्सिस किस पे होगा, इस पॉइंट पर होगा। अब इस पे देखिए हमारा, मान लेते हैं ये जो है टी सेक्शन है, ठीक है, ये क्या है, टी सेक्शन है। अरे ये हमारा जो है वो हो गया, ये कट नहीं होना चाहिए, डायरेक्ट उसी में रहना चाहिए था, ठीक है। और ये I section हो गया, ये एल सेक्शन हो गया, ये सब क्या है, अनसिमेट्रिकल सेक्शन है ये। क्लियर। अब इसका जो स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम बनेगा वो कैसा बनेगा, तो जब कभी भी एग्जाम में पूछ लेगा ना कि स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम कैसे बनेगा, या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जब आ जाएगा तो आपको तुरंत ये जो डायग्राम मैं बनाया हूँ ये ध्यान कर लीजिएगा और वहाँ पे कंडीशन भी देख लीजिएगा कि सिंपली सपोर्टेड के लिए कह रहा है कि किसके लिए कह रहा है, ठीक है। देखिए ये भी हमारा सिंपली सपोर्टेड कंडीशन में देखते हैं तो ये हमारा क्या है, कंप्रेशन में हो जाएगा ऊपर वाला, और ये नीचे वाला क्या है, टेंशन में होगा। क्लियर। और इसके लिए जो आईसी होगा वो क्या होगा, ये वाला हो जाएगा, और ये है वाई टी, क्योंकि ये टेंशन में है तो इसलिए हम वाई टी लिख रहे हैं, वो कंप्रेशन में तो आईसी। और वाई क्यों लिख रहे हैं, मैंने बताया था कि न्यूट्रल एक्सिस से जो डिस्टेंस होगी। क्लियर। तो ये हमारा क्या है, न्यूट्रल एक्सिस हो जाएगा, ठीक। अच्छा, ये हमारा जो ऊपर होगा ये सिग्मा बी क्या होगा, ये सिग्मा सी होगा कंप्रेशन में, और ये जो नीचे होगा सिग्मा बी क्या होगा, ये सिग्मा टी होगा टेंशन में। क्लियर। और इस पॉइंट पर जो हमारा होगा न्यूट्रल एक्सिस पर वो क्या होगा, जीरो हो जाएगा। समझ में आया ये? चलिए, अच्छा दोनों में डिफरेंस क्या है, बोलेंगे सर दोनों तो वैसे ही बन रहा है, तो देखिए इसमें क्या डिफरेंस है, दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। दोनों में डिफरेंस क्या है कि ये सिमेट्रिकल सेक्शन है, और बताया हूँ कि यक्स एक्सिस पे वाई एक्सिस पे जो इनकी होंगे वो दोनों एक्सिस समान होंगे। अब देखो इनकी वजह से क्या है कि इनकी जो हाइट है ना कंप्रेशन की और टेंशन की, Y C equal to Y यहाँ पे बराबर है। तो दोनों में क्या डिफरेंस है कि दोनों में जो है आ, ये देखिए सिमेट्रिकल और अनसिमेट्रिकल में इसमें बराबर है और इसमें क्या है हमारा, ये ज़्यादा है, ये वाली हाइट ज़्यादा है वाई सी वाई टी से, ठीक है। तो यही अंतर है दोनों में कि ये दोनों बराबर होते हैं, ये दोनों बराबर नहीं होते हैं। क्लियर। इसमें क्या कंडीशन बन रहा है आपका, Y C is greater than Y T, Y C is greater than Y T, और यहाँ पे क्या बन रहा है, Y C is equal to Y T. तो क्या है कि दोनों जो है अंतर यही है, दोनों में डिफरेंस सबसे बड़ा यही आपको देखने को मिलता है। क्लियर। तो यहाँ पर चाहे लिख लें कि डिफरेंस क्या है, डिफरेंस क्या है, अंतर, डिफरेंस क्या है, अंतर, तो आपका Y C equal to Y T ये हो जाएगा आपका फॉर सिमेट्रिक, सिमेट्रिक, और उसके बाद वाई सी इज़ नॉट या ग्रेटर कर लीजिए वाई टी, तो आपका ये हो जाएगा फॉर अनसिमेट्रिक। ये ग्रेटर ना करें, इसको जो है नॉट कर लें, बराबर नहीं है, क्योंकि हो सकता है कि वाई टी बड़ा हो जाए वाई सी से। क्लियर। तो ये भी कंडीशन हो सकती है, ठीक है। चलिए, तो अब हम लोग को बचा है आपका बेंडिंग स्ट्रेस का फार्मूला डिराइव करना, तो हम लोग अब नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तो कल सभी लोग फिर लाइव आएंगे, मतलब आएंगे क्लास के लिए 10 बजे, ठीक है। और जो 8 बजे वाली मैंने क्लास बताई थी वो नहीं हो पाई है, ठीक, तो मैंने इसको 10 बजे अपलोड कर दिया है। और कल फिर आपका जो है नया साल भले है, नया साल, तो सभी लोग कल फिर आएंगे, क्लास को देखेंगे ज़रूर। क्लियर। तो जो भी डाउट हैं, अगर आपको अभी भी डाउट अगर लगेगा तो वीडियो को दो बार रिवाइज करके ज़रूर देख लीजिएगा। उसके बाद ही अगर डाउट लगता है तो आप हमें ऑफलाइन कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ओके, बाय बाय सभी लोग को, गुड नाइट।